हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ अप्रैल से लेकर सिक्सटीन अप्रैल तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शंस हैं और इस वीडियो में Leo, Virgo, Libra, Scorpio यानी कि सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ कप्स और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन आप महसूस कर सकते हैं। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे लियोज, लेकिन कहीं रिलेशनशिप, पार्टनरशिप, गेट टुगेदर या फिर किसी नए इंसान से अगर आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं उससे रिलेटेड एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। तो देखिए फिर से जो लोग पार्टनरशिप में काम करते हैं, पीछे किसी भी वजह से आपकी आपके पार्टनर के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा था, इश्यूज मसले हो रहे थे, तो वो रिजॉल्व होते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में बहुत एक सपोर्टिव, बहुत एक कोऑपरेटिव सी एनर्जीज रह रही हैं, यानी कि जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनकी तरफ से या फिर किसी खास इंसान की तरफ से एक सपोर्ट, एक कोऑपरेशन रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए अगर आपके वर्क फ्रंट में किसी इंसान को भी किसी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप भी लियोज उनको हेल्प और सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कप्स का कार्ड है। तो कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग अगेन आपके वर्क फ्रंट में आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ किसी भी तरीके की ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है, यानी कि ज़्यादा you know deeper level पे आप लोग एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, कनेक्ट करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कोई खास इंसान है जिनके लिए एक अट्रैक्शन आप महसूस कर रहे हैं या फिर वो आपके लिए एक अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं। तो देखिए रिलेशनशिप्स आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक फोकस रहता हुआ दिख रहा है। सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे रहेगा, लेकिन कहीं रिलेशनशिप्स की ही तरफ से या फिर वजह से एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन भी रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ वॉन्ड्स। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि किसी news, message, phone call, email का अगर आप वेट कर रहे हैं, आपको मिलता हुआ दिख रहा है और इसी की वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि इमेच्योर एंथुजियाज्म है, इमेच्योर एक्साइटमेंट है, किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा लियोज आप लोग लुक फॉरवर्ड भी करते हुए दिख रहे हैं।
एंड यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लियोस कि कोई भी बड़ा काम, कोई भी बड़ा डिसीजन अगर आप पर्सनल फ्रंट में ले रहे हैं, किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर ना लें। और दूसरी चीज़, बोलते हैं ना कि जोश में होश ना खोएं, तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि ओवर एंथुजियाज्म, ओवर एक्साइटमेंट में किसी को कमिट ना कर दें, किसी को कोई चीज़ प्रॉमिस ना कर दें, या फिर कोई नया काम, नई चीज़ ना शुरू करें, क्योंकि बाद में आप इस चीज़ को रिग्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स क्लियरली एक इमेच्योर एंथुजियाज्म की बात कर रहा है, किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा इम्पल्सिव, थोड़ा सा रेस्टलेसनेस भी महसूस करने की बात कर रहा है, तो इन चीज़ों का आप ज़रूर ख्याल रखें। अदरवाइज़ देखिए ओवरऑल ही ये वीक आपका काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल की एनर्जीज और गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए इनोसेंस का कार्ड है और ये कार्ड कहीं बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है जो कि ओवरऑल इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट के कार्ड्स भी इसी चीज़ को कंफर्म करते हैं। और गाइडेंस के हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है कि सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ों को डील करें, बहुत ज़्यादा सोचें ना, बहुत ज़्यादा you know चीज़ों के डीप में ना जाएं। जो भी सादगी से आप काम करेंगे उसमें एक हैप्पीनेस, जॉय आप ज़रूर महसूस करेंगे। और अदरवाइज़ भी देखिए आप अगेन मैं कहूँगी कि बहुत जैसे होता है ना, कभी-कभी मैं खुद ही कहती हूँ कि थोड़ा सा मैनिपुलेट करें, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चलें, तो वो आप ना करें। इस वीक सिंप्लिसिटी के साथ, इनोसेंस के साथ आप चीज़ों को डील करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए टॉरस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि या तो पीछे एक इनडिसाइसिवनेस वाली, एक इन एक्शन वाली एनर्जीज थी और इसी वजह से आप बहुत स्टक, बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब खुद को ना इन एनर्जीज में से बाहर निकालना है। या फिर देखिए इन्हीं एनर्जीज में आप बहुत ज़्यादा डीप जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को हो सकता है कि आप देख के अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे। तो देखिए जो भी सिनेरियो रहे वर्गोज, मैं आपको यही बोलूँगी कि थोड़ा सा चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर असर्टिवली एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है। जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाहते हैं उस डायरेक्शन में अगर डिसीजन और चॉइसेस आप डिले कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप ज़रूर लें, क्योंकि देखिए जब डिसीजन और चॉइसेस को हम डिले करते हैं तो हम अपने आउटकम को भी डिले करते हैं, जो रिज़ल्ट हमें मिल सकता है हम उनको भी डिले करते हैं, जो कि उस सिनेरियो में या फिर उस सर्कमस्टांस में हम नहीं देख पाते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें। और देखिए मुझे नहीं पता आप कितना इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इसमें जो फिगर हैं उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई है। तो किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने अपनी आंखों में पट्टी बांधी हुई है, यानी कि आप देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं, तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए आंखों पे पट्टी बांधने से प्रॉब्लम्स, इश्यूज, मसले हल नहीं होते हैं। इनफैक्ट जितनी देर हम आंखें बंद करके बैठे रहते हैं वो मसले धीरे धीरे हमारे करीब आ रहे होते हैं। आपने सुना ही है, जब आउल बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेता है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि बिल्ली उसके पास आना बंद कर दे। इनफैक्ट देखिए वो कहीं बिल्ली को हर कदम पे अपने करीब ही ला रहा होता है। वहाँ पे एक करेक्ट सिनेरियो या फिर करेक्ट you know एक तरीका होता है कि आउल उस टाइम पे उड़ जाए। तो इसी तरीके से देखिए इस वीक भी अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आपने चीज़ों को सामने से होकर डील करना है, उनको अवॉइड या फिर इग्नोर नहीं करना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है, सेलिब्रेशन की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है, जैसे कि मैंने अभी बताया, किसी भी तरीके का सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। ये सेलिब्रेशन भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए आपकी फैमिली में मैरिज सेरेमनी या फिर you know कोई भी इवेंट रह रहा है। मैरिज मेरे माइंड में आया सबसे पहले, that doesn't mean कि मैरिज ही रह रही है, किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है आपके किसी फ्रेंड सर्कल में या फिर बहुत क्लोज सर्कल में कोई सेलिब्रेशन है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अटेंड कर रहे हैं, टुगेदरनेस एंजॉय कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है change of place, change of residence रह रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं या फिर वेकेशन अपने किसी क्लोज वन, अपने किसी लव्ड वन के साथ प्लान कर रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल फन, मज़ा, मस्ती, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट चीज़ों को लेकर आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रह रहा है। एंड इन जनरल के लिए यहाँ पे सौरों का कार्ड है और ये ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट के लिए यहाँ पे टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड एक स्टक एनर्जीज़ की बात करता है। तो मैं आपको यही कहूँगी वर्गोज़, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं। नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा और इस वीक कैसे आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, कैसे खुद को इन स्टक एनर्जी से बाहर निकाल सकते हैं, उस पर फोकस करें। क्योंकि देखिए जब हम किसी चीज़ को लेकर परेशान होते हैं तो वो परेशानी मल्टीप्लाई होती है और हम उस चीज़ के हल, उस चीज़ के सल्यूशन से और दूर जाते जाते हैं। तो आपने अगेन मैं कहूँगी इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करना है। जो भी इशू है उस पर फोकस ना करें, कैसे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, क्या उसका सल्यूशन है, आप उस पर फोकस करें। ऐसा करेंगे उस चीज़ को आप सॉल्व कर पाएंगे और आप बेटर भी फील करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Virgo's आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Libras आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the fool. और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है Libras की इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर बहुत केयर फ्री, बहुत केयरलेस हो रहे हैं। हो सकता है कि अनकैलकुलेटेड रिस्क भी आप ले रहे हैं, यानी कि बिना सोचे समझे चीज़ों को कर रहे हैं, या फिर आपको पता है कि इस चीज़ में रिस्क इन्वॉल्व है, इस चीज़ को करेंगे तो इश्यूज मसले हो सकते हैं और फिर भी उस चीज़ को आप कर रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ Libras तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है। एट टाइम्स देखिए, या मैं कहूँगी मोस्ट ऑफ the times हमें पता होता है कि ये चीज़ ठीक नहीं है, बट हमारा स्टेट ऑफ माइंड ऐसा होता है या फिर हम you know externally चीज़ों से इतने इन्फ्लुएंस होते हैं कि हम समझ के भी चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं। और जब ऐसे में हम रीडिंग देखते हैं और you know हमें सामने से कंफर्मेशन मिलता है तो एकदम से एक जागरूकता होती है या फिर एक अवेयरनेस आती है। यही मकसद टैरो का है और यही आपके लिए इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आपके लिए गाइडेंस भी है कि फिर से आप अनकैलकुलेटेड रिस्क ना लें। आप केयर फ्री हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बियॉन्ड द पॉइंट हमें किसी भी चीज़ के लिए tension, pressure, you know stress नहीं लेना चाहिए, लेकिन इन द प्रोसेस केयरलेस हो रहे हैं, इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, तो ज़रूर उस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। कुछ Libras के लिए देखिए ऐसी एनर्जीज़ का कोई इंसान आपके वर्क फ्रंट में हो सकता है जिसको लेकर आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं। तो इस कार्ड के हिसाब से देखिए फिर से मैं आपको कहूँगी कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस बिना सोचे समझे ना लें या फिर किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर आप ना लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द एम्परर रिवर्स। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी खास इंसान को लेकर या फिर इन जनरल भी ईगो इश्यूज रह सकते हैं। जो भी अथॉरिटेटिव फिगर्स हैं आपके पर्सनल फ्रंट में, ये सब के लिए डिफर करेगा, उनके साथ इश्यूज रह सकते हैं। या तो आप थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से नहीं कहूँगी, ओवर कंट्रोलिंग, ओवर डोमिनेटिंग हो रहे हैं, या फिर कोई फिगर है आपके पर्सनल फ्रंट में वो ओवर कंट्रोलिंग, वो ओवर डोमिनेटिंग हो रहे हैं।
और देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत सिस्टमैटिक, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर सिस्टमैटिक, ओवर ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि ऐसा करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि आप एक बैलेंस इन्हीं एनर्जीज़ में लेकर आएँ, क्योंकि कोई चीज़ जितनी भी अच्छी हो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। और यहाँ पे देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि या तो आप अपने किसी लव्ड वन को लेकर बहुत प्रोटेक्टिव हो रहे हैं या फिर आपका कोई लव्ड वन आपको लेकर बहुत प्रोटेक्टिव हो रहे हैं। तो जो भी हो एक बैलेंस लेकर आएँ। जो भी बड़े हैं, अथॉरिटेटिव फिगर हैं, उनसे आप इस वीक ना उलझें या फिर बहुत ज़्यादा आप ना इन्वॉल्व हों, थोड़ा सा डिस्टेंस रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। सेल्फ रिस्पेक्ट आपके लिए बहुत अहम रह सकता है लिब्रास, और कहीं you know power position authority हो सकता है कि आप मेंटेन करना चाह रहे हैं और उतनी पावर पोजीशन अथॉरिटी किसी भी रीज़न की वजह से आपको नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं। एंड इन जनरल की एनर्जीज़ के लिए आपके लिए अंडरस्टैंडिंग का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि दोनों ही फ्रंट्स में या फिर दोनों में से किसी एक फ्रंट में आप अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, यानी कि you know आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं लेकिन करने से पहले आप अच्छे से समझना चाह रहे हैं। इस कार्ड में लिखा हुआ है अंडरस्टैंडिंग, तो देखिए इस कार्ड के ही हिसाब से देखें तो आप अच्छे से अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। देखिए हमें सोच समझ के ही चीज़ों को करना चाहिए और ख़ास कर देखिए ये गाइडेंस आपके लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि आप थोड़े से केयरलेस, थोड़े से केयर फ्री हो रहे हैं, तो आप ज़रूर अच्छे से समझें। लेकिन अगर आप पाएँ कि आप ओवर you know चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं, इन द प्रोसेस आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं, आप अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, तो इसमें ज़रूर एक बैलेंस लेकर आएँ। इनफैक्ट देखिए ये गाइडेंस ज़्यादा आपके पर्सनल फ्रंट के लिए रहेगी और यही गाइडेंस प्रोफेशनल फ्रंट में आपके लिए एक पॉजिटिव वे में रहेगी कि खुद को आप होल्ड बैक करें, ज़रूर करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Scorpio आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करता है जो कि स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए एंडिंग बिगनिंग डिफर करेगी। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए काम करने का तरीका हो सकता है। अगेन सबके लिए डिफरेंट चीज़ें चीज़ें रहेंगी जो आप एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और कहीं ये एंडिंग बिगनिंग बहुत स्मूथ, बहुत कंफर्टेबल नहीं रहती हुई दिख रही है। देखिए ये सोर्ड का कार्ड है तो कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज, कुछ डिस्कम्फर्ट भी इन द प्रोसेस रह सकता है। तो Scorpio देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले, बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और दूसरी बात देखिए ये माइनर आरकाना का कार्ड है। माइनर आरकाना का कार्ड भी कहीं माइनर इश्यूज़ की बात करता है। बस थोड़ी सी खुद की चेकिंग करें कि एक्सटर्नल फ्रंट पे जो भी हो रहा है कहीं ऐसा तो नहीं कि आप मन ही मन उसको बहुत बड़ा बना रहे हैं, यानी कि आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को महसूस कर रहे हैं। ऐसा अगर पाएँ तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए मैंने हमेशा कहा है एक्सटर्नली हमारी लाइफ में जो भी हो रहा हो उसको लेकर हम खुद को क्या कहते हैं वही डिटरमिन करेगा कि उस सिचुएशन में उस चीज़ को लेकर हम कितना परेशान होते हैं या फिर हम कितना ठीक फील करते हैं या कितनी आसानी से हम उस चीज़ से बाहर निकलते हैं। तो फिर से कहूँगी इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कहीं you know emotionally low feel कर सकते हैं, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है, मोटिवेशन मिसिंग रह रही है और आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी एक्सटर्नली सब कुछ बहुत बढ़िया है, ठीक-ठाक है, लेकिन हमें कोई भी चीज़ एक हाई नहीं दे रही है या फिर हम किसी भी चीज़ को एंजॉय नहीं कर रहे हैं। तो कुछ ऐसी सी एनर्जी Scorpio's आपकी रह सकती हैं और ऐसे में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है Scorpio's कि हम कॉन्शियस एफर्ट करके चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व करें, पार्टिसिपेट करें और कहीं you know एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट लेकर आएँ, जो भी हम चाहते हैं उसके लिए खुद को मोटिवेट करें। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड इन जनरल की एनर्जीज़ के लिए आप लोगों के लिए फ्रेंडलीनेस का कार्ड है और देखिए ये कार्ड कहता है कि कहीं रिलेशनशिप्स या तो एक फोकस रह रहे हैं या फिर आप you know इन पे ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं और सबके लिए ये भी थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगा। अगर हम प्रोफेशनल फ्रंट में देखें तो हो सकता है कि कोई कनेक्शन ही है जो एंड आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं जो कि थोड़ा सा you know आसान नहीं हो रहा है या किसी लेवल पे किसी तरीके का डिस्कम्फर्ट आप महसूस कर रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट में देखें तो कोई कनेक्शन हो सकता है जिससे आप विड्रॉ कर रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि सामने से आपसे you know वो बात करना चाह रहे हैं, जो भी आपके फ्रेंड हैं, आपके लव्ड वन हैं, क्लोज वन हैं, और आप इतना इंटरेस्टेड नहीं हो रहे हैं या फिर आप इतना ज़्यादा नहीं उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे गाइडेंस के हिसाब से फ्रेंडलीनेस के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि जितना प्यार मोहब्बत से आप चीज़ों को डील करेंगे, जितना लोगों से कनेक्ट करेंगे, क्योंकि देखिए पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं। ऐसे में देखिए जब आप किसी अपने अच्छे फ्रेंड के पास जाते हैं, you know उनसे कनेक्ट करते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, आप बहुत बेटर फील करते हैं, इन्हीं एनर्जीज़ में से आप खुद को निकाल भी पाते हैं। तो देखिए नटशेल में गाइडेंस के हिसाब से अगेन मैं कहूँगी हम फ्रेंडलीनेस के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि आप लोगों से मिलें, अपने लव्ड वन, अपने क्लोज वन से कनेक्ट करें, उनसे you know heart to heart conversations आप ज़रूर करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।